हलो दोस्तो आज की वीडियो में लोग देखेंगे कि ट्रांसफोर्मर के अंदर कौन-कौन से में洑र होते हैं तो दोस्तो जो core होता है वो iron या तो silicon steel से बनाया जाता है तो जो core है वो magnetic flux को path provide करता है means transformer में जो flux produce हो रहा है वो core के जरिये ही दूसरे winding तक पहुचता है दोस्तो जो core होता है वो बहुत सारे पतले-पतले sheet को मिला करके बनता है एक sheet की thickness अपरॉक 0.5 annon होती है तो ऐसे ही बहुत सारे sheet को मिला करके एक core को बनाया जाता है बट दोस्तो इनको directly ही नहीं जोड दिया जाता इनके बीच में एक lamination की layer होती है उसके बाद इनको जोडा जाता है तो lamination की layer इसलिए डाली जाती है कि जो transformer के अंदर eddy current loss होता है वो कम होने लगता है मिन्स हम लोग अगर core के अंदर lamination की layer डालेंगे तो उसके वोजे से eddy current loss कम होने लगता है और जो silicon steel हम लोग use कर रहे है उसके वोजे से high stress loss भी कम होने लगता है इसके लिए कहा जाता है कि जो core है वो silicon steel से with lamination से बनाया गया है तो अब हम लोग next point को देख लेते है तो next is winding तो दोस्तों transformer की जो winding होती है वो copper से बनाई जाती है transformer की winding core के उपर ही की जाती है means जो core होता है उसके उपर ही winding को लपेटा जाता है और जो winding होती है उसके उपर भी insulation की coating होती है जिससे की winding एक दूसरे में short circuit ना हो जाए तो हम लोग next point को देख लेते है तो next point is transformer tank तो tank के अंदर ही transformer के core and winding को रखा जाता है tank मोटे metal से बनाया जाता है इसकी थिकनेस बहुत ही ज़्यादा होती है और ये पूरी तरीके से seal रहता है तो हम लोग next point को देख लेते हैं वो है transformer oil दोस्तो ये जो transformer का tank है ये पूरा oil से भरा जाता है ये जो oil है वो insulation और साथी साथ cooling भी प्रोवाइल करता है winding को दोस्तो ये कोई normal oil नहीं रहता ये mineral oil रहता है इसके बारे में हम लोग थोड़ा और भी देखेंगे उससे पहले हम लोग देख लेते हैं कि terminal and bushing क्या होते हैं तो दोस्तो ये जो terminal है यहाँ पर हम लोग transformer को supply देते हैं और इस terminal से हम लोग supply को लेते हैं तो इनका use होता है supply लेने के लिए और supply देने के लिए तो इसके ओपर insulation इसके लगाया जाता है कि दोस्तो अगर कोई भी wire हम लोग connect कर रहे हैं तो वो wire हमारे directly transformer के body के contact में न आए इसके लिए यहाँ पर insulation लगाया जाता है दोस्तो इसको bushing भी बोला जाता है जो किड हमारे transformer के साथ directly connected रहता है conservator tank बहुत ही important role play करता है हमारे transformer के अंदर तो दोस्तो जब भी transformer fully loaded होता है तो उसकी winding ज्यादा heat होती है तो winding ज्यादा heat होने के बज़े से क्या होता है कि हमारा जो oil है वो भी ज्यादा heat होता है कि conservator tank को कभी भी full नहीं भरा जाता है, तो यह जो expansion हो रहा है, वो conservator tank के अंदर होता है, इसके लिए हम लोग conservator tank को कभी भी full नहीं भरते, इसके बारे में थोड़ा और भी हम लोग देखेंगे, उससे पहले हम लोग next point को देख लेते हैं, तो next point है breather, दोस्तों जो breather हैं, वो conservator tank के साथ ही connected रहता है, जैसा कि हम लोगों ने देखा, कि transformer जब भी fully loaded होता है, तो जो oil का level है, वो increase होने लगता है, जिसके वज़े से, हमारा जो conservator tank होता है, उसके अंदर जो air है, वो अगर बाहर नहीं निकलेगी, तो हमारा जो oil का expansion है, वो नहीं हो पाएगा, इनके समझ दीजे, हमारा जो conservator tank के अंदर air है, वो अगर बाहर नहीं निकलती है, तो हमारा जो conservator tank है, और transformer है, वो oil का expansion ज़ादा होने के वज़े से, क्या होगा, कि फड़ जाएगा, तो ऐसी condition ना हो, इसके लिए हम लोग breather का use करते हैं, तो breather का use करके, हम लोग इस air को बाहर निकालते हैं, और जब transformer हो normal condition में आता है, मिंस उसके उपर normal load होता है, तो हमारा जो oil का level है, वो वापस अपने original position पे आ जाता है, तो breather के थुरू, वापस air को conservator tank के अंदर डाला जाता है, बट जो air होती है, उसके अंदर moisture भी होता है, तो इनके साथ, अगर moisture हमारे transformer oil के साथ mix हो जाता है, तो हमारा transformer oil खराब हो जाएगा, इसके लिए हम लोग breather के अंदर silica gel का use करते हैं, तो ये जो silica gel है, वो जितने भी moisture है, उनको absorb कर लेती है अपने अंदर, तो जो air conservator tank के अंदर जाती है, वो बिना moisture वाली ही अंदर जा पाती है, तो हम लोग next point देख लेते हैं, बुकोज relay, ये एक safety device है, ये बहुत ही important role play करता है, हमारे transformer के protection के लिए, बुकोज relay के उपर, इंटर्वी में बहुत सारे question पूछे जाते हैं, उसके उपर मैं एक separate video बना दूँगा, बुकोज relay को, conservative tank and transformer के tank के pipe के बीच में लगाया जाता है, transformer में जब भी कोई छोटा fault develop होता है, तो ये जो बुकोज relay है, वो alarm signal sand करता है, और इफ कोई बड़ा fault develop होता है, तो ये direct trip signal sand करता है हमारे circuit breaker को, और transformer बन दो जाता है, next is cooling tube and radiator, तो दोस्तो जो radiator होता है, वो हमारे transformer tank के साथ में ही connected रहता है, ये भी metal से ही बनाया जाता है, ये जो radiator होता है, बहुत सारी पतले पतले pipe को मिला करके बनाया जाता है, तो दोस्तो जैसा कि आप लोग को मालूम होगा, कि जो गरम oil होता है, वो उपर के साइड जाता है, और जो cool oil होता है, वो नीचे के साइड में आता है, तो जब भी oil गरम होता है, तो वो उपर के side जाता है और इन radiator के अंदर आता है तो इन radiator के अंदर आने के वज़े से क्या होता है कि इन में बहुत सारे पतले-पतले pipe है और इनके बीच में gap होने के वज़े से इनके अंदर हवा लगती है तो हवा लगने के वज़े से ये easily cool हो जाते है या तो जिदर जादा गर्मी हो रही है उस जगह पे हम लोग externally fan भी लगाते हैं इनको cool करने के लिए तो इन pipe में से जब भी oil cross होता है तो वो थंडा हो जाता है तो वो नीचे के side वापस चला जाता है ये जो circle है ये continue चलता ही रहता है जिसके वज़े से हमारा जो oil है वो थंडा होते रहता है तो cooling tube and radiator का यही काम है कि oil को थंडा करना तो दोस्तो अब हम लोग देख लिएते हैं last point को explosion valve ये दोस्तो खाली emergency situation में ही use होता है तो दोस्तों consider कर लिए कि मेरा transformer के अंदर कोई fault हो गया है और मेरा जो breather है वो काम नहीं कर रहा तो जो oil है वो बहुत तेजी से गरम होने लगेगा तो गरम होने के वज़े से बहुत तेजी से expansion होगा तो मेरा जो बुकोज लिए वो भी समझ देख काम नहीं कर रहा तो इतना तेजी से expansion होनी के वज़े से क्या होगा कि हमारे जो transformer है वो फट याएगा तो transformer अगर फटेगा तो वो पूरी berm की तरह फटेगा तो ऐसा transformer न फटे उसके लिए क्या किया जाता है कि expansion valve को दिया जाता है मिंस इसके अंदर एक पतली से sheet होती है जो कि हमारे transformer की body है जितना जाड़ा metal लगाए गया उससे थोड़ा सा पतला रहता है तो हमारा transformer न फटे ये sheet पहले फटनी चाहिए अगर अंदर expansion होता भी है बहुत ज़्यादा तो तो अगर ये sheet फट याएगी तो हमारा जितना भ बहुत आए-ग